हेलो गाइस, गुड इवनिंग दोस्तों। काफ़ी दिनों से आप लोगों की कोई भी क्लासेस आ, इस यूट्यूब चैनल bihari_educator पर नहीं हो पा रही थी मेरे दोस्त, तो फिर से हम स्टार्ट कर रहे हैं time speed and distance को, ठीक है भाई। और आज हम लोग इसका ना तो बेसिक समझेंगे, ना ही क्वेश्चन स्टार्ट करने वाले हैं, ना ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखने वाले हैं। हाँ, हालांकि ये क्वेश्चन जो आप करेंगे वो प्रीवियस ईयर ही है। तो आइए एक क्वेश्चन हम कराते हैं time speed and distance का, और एक आपको होमवर्क के लिए देंगे और उस क्वेश्चन को आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बनाइएगा, ठीक है ना भाई। तो जल्दी से आइए क्वेश्चन की तरफ, और क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर अपीयर ए हो रहा है, ठीक है भाई। बताइए, बहुत ही जल्द आपका थ्योरी स्टार्ट होगा भाई, उसके बाद क्वेश्चन का सिलसिला आ चलेगा, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन समझिए, बोल रहा है कि एक व्यक्ति जो है निश्चित चाल से चलकर एक निश्चित दूरी तय करता है भाई, यानी कि डिस्टेंस जो है कांस्टेंट है, ठीक है। यदि वह अपनी चाल में 15 किलोमीटर पर आवर की वृद्धि करता है तो वह 16 मिनट पहले उसी दूरी को तय कर लेगा, ठीक है। यदि वह अपनी चाल में 12 किलोमीटर पर घंटा की कमी अगर करता है ना, तो वह कितनी देरी से पहुंचेगा। और ये आपको दे रखा है कि उसकी जो रियल स्पीड है वो 60 किलोमीटर पर आवर है। बहुत लोग देखते हैं 3 4 5 डाटा तो घबरा जाते हैं यार कि कौन सा ट्रिक लगाएं, कौन सा फार्मूला लगाएं, सोचने समझने में समय जो है खत्म हो जाता है। भाई इसमें कुछ करना ही नहीं है। देखो कैसे, आप चाहें तो इस क्वेश्चन को ओरल बना सकते हैं, बट आपको हम समझा रहे हैं लिख करके, देखना कैसे। रियल स्पीड आपका क्वेश्चन में दे रखा है 60 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। रियल रियल स्पीड क्या है मेरे भाई, तो आप कहेंगे कि 60 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। और बाद में स्पीड कितना हो गया है, तो आप कहेंगे कि 15 किलोमीटर पर आवर की वृद्धि हो गया। इस क्वेश्चन में साफ तौर पर कहा है यार, शुरुआत में देखो, ठीक है, यानी कि पचहत्तर, पचहत्तर किलोमीटर पर आवर ये स्पीड है। अगर रेशियो लेना चाहें तो डायरेक्ट आप ले सकते हैं, 15 चौके 60 हो जाएगा और 15 पांचे 75। ये भाई स्पीड का रेशियो आ गया है चार अनुपात पांच, ठीक है, ये स्पीड का रेशियो है, बट डिस्टेंस यहाँ पर कांस्टेंट है भाई। तो डिस्टेंस अगर कांस्टेंट रहता है, ठीक है, कांस्टेंट, तो जो आपका स्पीड होता है ना वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टाइम होता है, या फिर जो टाइम होता है ना वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल स्पीड होता है, ठीक है। मैथ में आप स्पीड भी बोल सकते हैं, वेलोसिटी भी बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर फिजिक्स नहीं चल रहा है कि यहाँ पर वेग अलग होगा, चाल अलग होगा, यहाँ पर दोनों एक ही है, ठीक है ना भाई। तो ठीक है, यानी कि स्पीड का रेशियो फोर इज टू फाइव है, तो अगर हम टाइम की बात करेंगे तो डायरेक्ट रिवर्स हो जाएगा, यानी कि पांच अनुपात चार हो जाएगा, क्योंकि स्पीड का उल्टा है टाइम। अब क्वेश्चन में बोल रहा है कि 16 मिनट पहले उसी दूरी को तय कर लेगा भाई, तो यहाँ पर टाइम में एक यूनिट का गैप है, जबकि क्वेश्चन में बोल रहा है कि 16 मिनट, 16 मिनट।
तो अगर रियल टाइम देखा जाए तो कितना हो जाएगा मेरे भाई, तो आप कहेंगे कि 16 यूनिट, एक यूनिट का वैल्यू 16 मिनट, तो 5 यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा 80 मिनट। ये रियल टाइम है, ठीक है, ये रियल टाइम है, ठीक है ना, रियल टाइम। आप देखिए समझिएगा, समझाने के लिए लिख रहे हैं मेरे भाई, वरना ये सब चीजें लिखने वाला नहीं है, बार बार मैं बोलता हूं आप लोगों को मेरे दोस्त, ठीक है ना। आप समझिए यहाँ पर अब बोल रहा है कि स्पीड को अगर 12 मीटर, 12 किलोमीटर पर आवर कम कर दे तो, तो स्पीड भाई 60 था, अब 12 किलोमीटर अगर कम कर देगा तो स्पीड कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे 48, यह स्पीड है, यानी बारह पाँच साठ, बारह चौवन अड़तालीस, यह स्पीड का रेशियो है। तो अगर टाइम का रेशियो देखना चाहें तो क्या हो जाएगा, तो आप कहेंगे चार अनुपात पाँच, तो टाइम का रेशियो चार अनुपात पाँच हो जाएगा। समझिएगा रियल टाइम कितना है, तो आप कहेंगे कि 4 यूनिट, जबकि 4 यूनिट का वैल्यू क्वेश्चन में आ गया है 80 मिनट, तो 4 यूनिट का वैल्यू जब 80 मिनट है तो 1 यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे 20 मिनट। तो जब 1 यूनिट का वैल्यू 20 मिनट आ गया मेरे भाई, तो बोल रहा है कि यदि वह अपनी साल में 12 किलोमीटर पर आवर की कमी करता है तो वह कितनी देर से पहुंचेगा भाई, तो कितना देर से पहुंच रहा है। देखिए पहले लग रहा था 4 मिनट, अब लग रहा है 5 मिनट, यानी कि 1 मिनट देरी से पहुंच रहा है और एक यूनिट, एक यूनिट माफ कीजिएगा मिनट नहीं, 1 यूनिट देर से पहुंच रहा है, तो 1 यूनिट का वैल्यू क्या है 20, तो 20 आपका राइट आंसर हो जाएगा। जिनको नहीं समझ में आया है एक बार हम फिर रिपीट कर दे रहे हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, और एक होमवर्क भी दिए हैं उसको आप लोग अच्छे से डील कर पाए, ठीक है ना भाई। देखिए क्वेश्चन बोला है कि एक व्यक्ति निश्चित चाल से चलकर निश्चित दूरी तय करता है, यानी कि डिस्टेंस जो है कांस्टेंट है। यदि वह अपनी चाल में 15 किलोमीटर की वृद्धि करता है तो वह 16 मिनट पहले पहुंचता है। लाइन को पकड़िएगा कि अगर 15 किलोमीटर स्पीड को बढ़ा देगा तो 16 मिनट पहले उसी दूरी को तय कर लेगा। बट यदि वह जो है 12 किलोमीटर पर आवर अपना स्पीड कम कर लेता है तो क्वेश्चन आपसे राइज हो रहा है कि कितनी देर से पहुंचेगा यदि उसका रियल चाल जो है, रियल स्पीड जो है 60 किलोमीटर पर आवर है। तो पहले भाई स्पीड 60 था, 15 किलोमीटर बढ़ा दिया है, 75 हो गया है, तो स्पीड का रेशियो हो गया है चार अनुपात पाँच। इतना तो समझ में आ रहा होगा। तो स्पीड का रेशियो चार अनुपात पाँच है और डिस्टेंस कांस्टेंट है, तो अभी आपको लिख के बताए कि स्पीड का रिवर्स टाइम हो जाएगा और टाइम का रिवर्स स्पीड हो जाएगा, यानी अनुपात बदल जाएगा पांच अनुपात चार। समय में कितना का गैप आ रहा है, तो आप कहेंगे एक मिनट, जबकि क्वेश्चन में दिया है कि 16 मिनट पहले पहुंच रहा है, ठीक है, उसी दूरी को 16 मिनट पहले कवर कर दे रहा है, ठीक। तो रियल टाइम कितना है भाई 5 यूनिट, तो 5 यूनिट का वैल्यू 80 मिनट हो गया।
दूसरा कंडीशन की तरफ अगर हम बढ़ते हैं तो बोल रहा है कि रियल टाइम रियल स्पीड तो आपका 60 है ये है, बाद में वो अपनी स्पीड में 12 किलोमीटर पर आवर की गिरावट कर देता है, कमी कर देता है, तो अब स्पीड हो गया है 48। तो स्पीड का रेशियो पांच चार आ गया तो टाइम वही रिवर्स हो जाएगा चार पांच, ठीक है, टाइम रिवर्स हो गया। तो रियल टाइम यहाँ पर 80 आ गया है मेरे भाई, तो चार यूनिट का वैल्यू 80 है तो एक यूनिट का वैल्यू 20 आ जाएगा, सिंपल है। तो एक यूनिट का जब वैल्यू 20 आ गया तो क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि 12 किलोमीटर पर आवर की कमी अगर कर देता है तो कितनी देर से पहुंचेगा। तो पहले चार यूनिट टाइम लग रहा था, अब पांच यूनिट लग रहा है, तो एक यूनिट ज्यादा लग रहा है ना मेरे भाई, तो एक यूनिट देर हो गया उसको, तो एक यूनिट का वैल्यू क्या बताए अभी ना 20, और वहीं 20 मिनट आपका आंसर है, ठीक है, 20 मिनट। इसी पर सेम टू सेम बेस्ड एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दो, देखते हैं कि किन किन भाई का सही जवाब आता है। सेम टू सेम क्वेश्चन है, बस इसमें परसेंटेज में डील करना है। उसमें डायरेक्ट न्यूमेरिकल वैल्यू दे दिया था, इसमें परसेंटेज वैल्यू दिया है, तो फ्रैक्शन निकाल के कीजिए। अगर नहीं समझ में आएगा ये क्वेश्चन तो इसका हम सॉल्यूशन अभी करके टेलीग्राम पर अपलोड कर दे रहे हैं पीडीएफ के रूप में, वहां से देख लीजिएगा। बट सबसे पहले कोशिश करिएगा बनाने की मेरे भाई, ठीक है। तो चलिए कल से स्टार्ट करते हैं हम लोग time speed and distance भाई, ठीक है, बेसिक से शुरुआत करेंगे। Thank you very much. उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे पिनाइकल एसएससी मैथ थर्ड एडिशन, ठीक है। Thank you.